Hello guys, welcome back to Utkarsh Srivastava. आज हम कवर करने वाले हैं हमारी Hindi Vyakaran को फॉर Class 10। इस छोटी सी वीडियो के अंदर एक एक करके सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इस वीडियो के बाद आपकी Hindi Vyakaran कंप्लीट हो जाएगी। तो बेसिकली आपकी Hindi Vyakaran में चार टॉपिक्स आने वाले हैं जो इंपॉर्टेंट भी हैं और वो आने भी वाले हैं। नंबर वन इज वाक्य, नंबर टू इज वाच्य, नंबर थ्री इज अलंकार एंड नंबर फोर इज पद परिचय। वन बाय वन सबको कवर करते हैं। स्टार्ट करते हैं वाक्य के साथ। रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। उसके पहले मैं थोड़ा सा और आपको इंट्रोडक्शन समझा देता हूँ। देखो, आपको स्क्रीन पर तीन वाक्य दिख रहे हैं। राम को कल झांसी जाना है, दूसरा है मुझे सूचना मिली है कि राम को कल झांसी जाना है, और तीसरा है राम को कल झांसी जाना है और उसके बाद उसे उत्तराखंड भी जाना है। तो अगर आप पहला वाला देखोगे तो उसमें आपको सिर्फ एक सेंटेंस दिख रहा है जिसमें वो कहता है कि राम को झांसी जाना है, यानी कि ये तो सीधी सीधी बात है। दूसरा वाला अगर आप देखोगे तो यहाँ पर दो वाक्य हैं, पहला मुझे सूचना मिली है और दूसरा राम को कल झांसी जाना है। तो यहाँ पर क्या है, ये दोनों वाक्य आपस में जुड़े हुए हैं बीच के एक शब्द की मदद से, जो है हमारा की। और तीसरे में भी सिमिलर चीज़ है, यहाँ पर भी दो वाक्य हैं, राम को कल झांसी जाना है और उसके बाद उसे उत्तराखंड जाना है। यहाँ पर ये दोनों वाक्य आपस में जुड़े हुए हैं विद द हेल्प ऑफ और। तो क्या होता है, कई सारे ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जहाँ पर एक से ज़्यादा वाक्य पाया जाता है, जैसे दूसरा और तीसरे में। तो जब ऐसी सिचुएशन बनती है तो इन वाक्यों को हम उपवाक्य कहते हैं। ठीक है, ये क्लियर होता है। उपवाक्य क्या होता है मैंने इसलिए बताया ताकि पेपर में अगर सवाल में आ जाए कि इस उपवाक्य में कुछ बताओ तो आप कंफ्यूज ना हो जाओ कि यार उपवाक्य होता क्या था। तो उपवाक्य समझ गए, एक सेंटेंस के अंदर जो छोटे छोटे सेंटेंस छिपे हुए होते हैं और आपस में जुड़े हुए होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उपवाक्य कहते हैं। अभी हम आते हैं हमारे टॉपिक पर, रचना के आधार पर वाक्य भेद। तीन प्रकार के वाक्य होते हैं, साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। सिंपल सिंपल है, साधारण वाक्य के साथ शुरुआत करते हैं। साधारण का मतलब सिंपल वाक्य या सरल वाक्य। साधारण वाक्य वो वाक्य होते हैं जहां पर सिर्फ एक क्रिया हो रही होती है, जहां पर सिर्फ हम सिंपली बोले तो एक काम हो रहा होता है। जैसे मैंने बोला भारत स्कूल जाता है, तो यहाँ पर सिर्फ एक काम हो रहा है, क्या कि भारत सिर्फ स्कूल जा रहा है, दैट्स इट। अगर मैंने बोला मुकेश पत्र लिखता है, तो यहाँ पर सिर्फ एक काम हो रहा है कि मुकेश पत्र लिखता है। तो साधारण वाक्य वो वाक्य होते हैं जहाँ पर सिर्फ एक क्रिया हो रही होती है। क्रिया का मतलब किसी कार्य का होना, जहाँ पर सिर्फ कोई एक कार्य हो रहा होता है। इसको एक और डेफिनेशन होती है कि साधारण वाक्य वो वाक्य हैं जहां पर एक उद्देश्य और एक विधेय होता है। उद्देश्य और विधेय क्या होते हैं समझा देता हूं। उद्देश्य का मतलब है सब्जेक्ट और विधेय का मतलब होता है प्रेडिकेट। बचपन से आपने पढ़ा होगा इस चीज़ को कि एक सेंटेंस में दो हिस्से होते हैं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। जैसे अगर मैंने बोला राम खाना खाता है तो हमारा राम क्या हो जाएगा, राम हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा, उद्देश्य हो जाएगा। और ये जो बाकी का बचा सेंटेंस है खाना खाता है, ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रेडिकेट हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं विधेय हो जाएगा। तो क्या होता है बेसिकली, ये जो प्रेडिकेट होता है, विधेय होता है, ये हमें बताता है कि हमारा सब्जेक्ट क्या कर रहा है। जैसे मैंने बोला राम खाना खाता है, तो ये खाना खाता है हमें बताता है कि राम क्या कर रहा है। सिंपल है। मैंने बोला भारत स्कूल जाता है, तो यहाँ पर ये जो हमारा प्रेडिकेट होगा, विधेय होगा कि स्कूल जा रहा है, ये हमें बताएगा कि भारत क्या कर रहा है। It's as simple as that. तो साधारण वाक्य वो वाक्य होते हैं अगर डेफिनेशन में पूछा जाता है जहाँ पर सिर्फ एक उद्देश्य और एक विधेय होता है और यहाँ पर सिर्फ एक ही क्रिया हो रही होती है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल है। मुकेश पत्र लिखती है, राज राकेश ने भोजन किया, बहुत सारे एग्जाम्पल बनते हैं, ठीक है। राकेश ने पानी पिया, जो भी तुम सेंटेंस बोलना चाहो सिंपल सिंपल बोल दो, वो तुम्हारा बन जाएगा। उसके बाद आता है संयुक्त वाक्य। संयुक्त का मतलब है जोड़ना। तो संयुक्त वाक्य में बेसिकली कुछ नहीं होता है। ये जो भी हम साधारण वाक्य पढ़ के आए हैं ना, जब हम इन्हीं दो या दो से ज़्यादा साधारण वाक्य को आपस में जोड़ देते हैं किसी एक शब्द की मदद से, जैसे और, अथवा, परंतु, किंतु, इन शब्दों की मदद से, तो जो हमें मिलता है वो हमारा संयुक्त वाक्य होता है। यानी संयुक्त वाक्य क्या है बेसिकली, जब दो या दो से अधिक सरल वाक्यों को हम आपस में योजक चिन्हों यानी कि जैसे और, या, अथवा, किंतु, परंतु की मदद से जोड़ देते हैं, तो जो वाक्य हमें मिलता है वो योजक, नॉट योजक, वो संयुक्त वाक्य होता है। जैसे मैंने बोला आप घर जाएंगे या पार्क जाएंगे, तो यहाँ पर क्या है, दो सरल वाक्य हैं, आप घर जाएंगे और दूसरा वाक्य है पार्क जाएंगे। तो इनको मैंने क्या किया, जोड़ दिया, किसकी मदद से, या की मदद से। तो ये क्या हो गया, आप घर जाएंगे या पार्क जाएंगे, बता दो ना भाई कहाँ जा रहे हो। दूसरा सेंटेंस है भाई सुबह गया और शाम को लौट आया। अब दो सेंटेंस आपको अलग अलग दिख रहे हैं, भाई सुबह गया, ये हमारा सिंपल सेंटेंस है, साधारण वाक्य है, और शाम को लौट आया, ये भी हमारा सिंपल सेंटेंस है। इनको हमने क्या किया, आपस में जोड़ दिया विद the help of और। तो संयुक्त वाक्य बेसिकली होते क्या है, होप सो आपको क्लियर हुआ होगा। ये वो वाक्य होते हैं, ये वो वाक्य होते हैं जहाँ पर दो या दो से अधिक सरल वाक्य आपस में किसी चिन्ह या किसी शब्द की मदद से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं। और वो शब्द कुछ भी हो सकता है, और, या, अथवा, किंतु, परंतु, कुछ भी शब्द हो जाता है। तीसरा होता है मिश्रित वाक्य, जो सबसे अलग होते हैं। क्यों अलग होते हैं, इसको मैं पहले आपको क्लियरली एक्सप्लेन कर देता हूँ। कुछ वाक्य ऐसे होते हैं जहाँ पर जो वाक्य होते हैं वो आपस में एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। जैसे मैंने बोला कि मोहन कह रहा है कि भाई कल नहीं आएगा। अब सपोज करो मैं यहाँ से हटा देता हूँ मोहन कह रहा है वाले सेंटेंस को, तो क्या बचेगा कि वह कल नहीं आएगा। क्या ये कोई सेंटेंस बनता है? बिल्कुल नहीं है। एक और सेंटेंस में देख लेता हूँ, तुम्हारा पेन अच्छा लगता है जो तुमने मुझे कल दिया था। अब सपोज करो इसमें से मैं पहला सेंटेंस हटा देता हूँ, तुम्हारा पेन अच्छा लगता है, तो बाकी का क्या बचा, जो तुमने मुझे दिया था। कोई बात, कोई सेंस है इस बात की, कोई मतलब निकलता है इस बात का? नहीं निकलता है यार, वेरी सिंपल। तो ऐसे सेंटेंस, ऐसे वाक्य जहां पर एक वाक्य दूसरे पर डिपेंड कर रहा हो, वो वाक्य हमारे मिश्रित वाक्य होते हैं। जैसे मैंने अभी बोला था तुम्हारा पेन अच्छा लगता है जो तुमने मुझे कल दिया था, तो जो तुमने मुझे कल दिया था ये वाक्य कब सही कहलाएगा, जब मैं इसमें पहले वाला वाक्य जोड़ूंगा कि तुम्हारा पेन अच्छा लगता है। वरना तो ये जो दूसरा वाक्य जो मैंने बोला कि जो तुमने मुझे कल दिया, इसका कोई एग्जिस्टेंस ही नहीं है। इसी तरीके से मोहन कह रहा है कि वह कल नहीं आएगा, तो वह कल नहीं आएगा तभी इसका कोई सेंस निकलेगा जब मैं आगे ये शब्द, आगे एक और वाक्य को जोड़ूंगा जो है मोहन कह रहा है। तो ये मिश्रित वाक्य क्या होते हैं, ये वो वाक्य होते हैं जहाँ पर एक प्रमुख वाक्य होता है और एक उपवाक्य होता है, और ये दोनों आपस में एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। सिंपल है, प्रमुख वाक्य यानी कि मेन वाक्य जिसकी, जिस पर दूसरा वाक्य डिपेंड करता है। जैसे कि हमारा ये वाक्य है मोहन कह रहा है कि वह कल नहीं आएगा, तो मोहन कह रहा है ये हमारा प्रमुख वाक्य है क्योंकि इस पर डिपेंड कर रहा है दूसरा वाला वाक्य, ठीक है। तो मिश्रित वाक्य बेसिकली क्या होते हैं, ये वो वाक्य होते हैं जहाँ पर एक मुख्य वाक्य होता है और बाकी के जितने भी वाक्य हैं वो इस पर डिपेंड करते हैं, आश्रित होते हैं। आश्रित का मतलब डिपेंड करना। और यहाँ पर क्या होता है, ये जो वाक्य होते हैं ये जनरली कि, जो, क्योंकि, जितना, उतना, जैसा, तब, जहाँ, तहाँ, ऐसे शब्दों से जुड़े हुए होते हैं। I hope so ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। अगर नहीं होती है तो मैसेज मी ऑन टेलीग्राम, मैं आपको बता दूंगा वहाँ पर भी। इसकी भी मैं सोच रहा हूँ एक एक्सरसाइज प्रैक्टिस करा दूँ, कल मैं शायद से वो एक्सरसाइज भी प्रैक्टिस करा ही दूंगा, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पर। तो साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य, आप समझ गए साधारण वाक्य क्या होते हैं, जहाँ पर एक उद्देश्य और एक विधेय होता है, या फिर सिंपली कहूँ जहाँ पर एक सब्जेक्ट और एक प्रेडिकेट होता है, या फिर सिंपली कहूँ ये वो वाक्य होते हैं जहाँ पर सिर्फ एक क्रिया हो रही होती है। संयुक्त वाक्य क्या होते हैं, जहाँ पर दो या दो से अधिक सरल वाक्य आपस में जुड़े हुए होते हैं। और मिश्रित वाक्य क्या होते हैं, ये वो वाक्य होते हैं जहाँ पर एक प्रमुख वाक्य होता है, मेन सेंटेंस होता है, और बाकी दूसरे वाक्य होते हैं जो उस मेन सेंटेंस पे डिपेंड कर रहे होते हैं। I know Hindi grammar में कई सारे बच्चे वीक होते हैं क्योंकि इसको हम जनरली इतना यूज़ नहीं करते हैं, तो आपको थोड़ी थोड़ी डिफिकल्टी होगी, लेकिन इस वीडियो को एक बार देख लो, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आपकी सारी डिफिकल्टीज दूर हो जाएंगी। उसके बाद आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वाच्य। वाच्य बेसिकली होता क्या है, वाच्य बेसिकली उसका हिंदी इंग्लिश में मतलब निकल कर आता है वॉइस, और वाच्य का मतलब होता है, इससे हमको ये पता चलता है कि किस चीज़ के बारे में बात हो रही है। वाच्य हमें बताता है कि जो भी बात हो रही है वो किस बात को लेकर हो रही है, क्या वो कर्ता को लेकर हो रही है, क्या वो कर्म को लेकर हो रही है, क्या वो भाव को ले रही हो लेकर हो रही है। सपोज करो मैं कोई बात बोल रहा हूँ तो इस वाच्य की मदद से मैं क्या पता कर पाऊंगा कि मैं किसके बारे में बोल रहा हूँ, क्या मैं सब्जेक्ट के बारे में बोल रहा हूँ, क्या मैं क्रिया यानी कि जो काम हो रहा है उसके बारे में बोल रहा हूँ, या मैं भाव यानी कि इमोशंस के बारे में बोल रहा हूँ। इसको एक और बार डिटेल में बता देता हूँ, ईजिली समझ जाओगे। तो वाच्य क्या होता है, क्रिया के उस परिवर्तन को वाच्य कहते हैं जिसके द्वारा ये बात का बोध होता है कि वाक्य के अंतर्गत कर्ता, कर्म या भाव में किसकी प्रधानता है, यानी किसके बारे में बात हो रही है। तीन टाइप के वाच्य होते हैं, कर्तवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। और तीनों का मतलब सिंपल सिंपल है। कर्तवाच्य यानी कि जहाँ पर कर्ता की बात हो, कर्मवाच्य जहाँ पर कर्म की बात हो, भाववाच्य यानी कि जहाँ पर भावनाओं की बात हो। कर्तवाच्य को देख लेते हैं। कर्तवाच्य यानी कि वो वाच्य जहाँ पर कर्ता की बात हो, यानी सब्जेक्ट की बात हो। जैसे मैंने बोला रमेश केला खाता है, तो यहाँ पर जोर किस पर है, रमेश पर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रमेश के बारे में बात हो रही है कि रमेश केला खाता है। तो ऐसे वाच्य, ऐसे वाक्य जहाँ पर कर्ता के बारे में बात हो, जैसे रमेश के बारे में बात हो रही है, इनको हम क्या बोलेंगे, कर्तवाच्य बोलेंगे। जैसे मैंने बोला दिनेश पुस्तक पढ़ता है, तो यहाँ पर दिनेश के बारे में बात हो रही है, ठीक है। और ये जितने भी वाच्य होते हैं कर्तवाच्य, इनके एंड में जनरली पता है क्या आता है, या तो ता है आता है या ती है आती है। जैसे मैंने बोला सीता गाना गाती है, तो यहाँ पर सीता के बारे में बात हो रही है, ये कर्तवाच्य। और इसके एंड में क्या आया, ती है आया। राम फल खाता है, तो यहाँ पर एंड में ता है आ रहा है, और मेन किसके बारे में बात हो रही है, राम के बारे में बात हो रही है, तो ये हमारा क्या है, कर्तवाच्य है, ठीक है। कर्मवाच्य क्या होता है, कर्मवाच्य में जहाँ पर कर्म के बारे में बात हो, कर्म यानी एक्शन के बारे में, क्रिया के बारे में, जो भी कार्य हो रहा है उसके बारे में मेनली अगर हम बात करें तो वो हमारा कर्मवाच्य होता है। तो कर्मवाच्य जिस वाक्य में कर्म की प्रधानता हो, यानी कर्म के बारे में चर्चा हो रही हो, वो वहाँ पर हम कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे मैंने बोला उससे पुस्तक पढ़ी गई, तो यहाँ पर अब मुझे नहीं पता किससे पुस्तक पढ़ी गई, लेकिन मुझे ये पता है हाँ भाई पुस्तक तो पढ़ी गई, यानी कर्म तो हुआ है, क्रिया तो हुई है, कुछ ना कुछ एक्शन तो हुआ है। यानी कि इस सेंटेंस में मैं किसकी बात कर रहा हूँ, कर्म की बात कर रहा हूँ। जैसे दूसरा है रोगी को दवा दी गई, अब मुझे नहीं पता कौन रोगी है, लेकिन मुझे ये पता दवा तो दी गई, यानी कि एक्शन तो हुआ है। तो जिन भी वाक्यों पर एक्शन के बारे में बात होती है, कर्म के बारे में बात होती है, काम के बारे में बात होती है, उन वाच्य को हम कर्मवाच्य कहते हैं। जैसे एक और है, कवियों द्वारा कविताएं लिखी गई। अब मुझे नहीं पता है कौन कवि है, लेकिन मुझे इतना पता है कि कविताएं लिखी गई हैं, कुछ एक्शन हो चुका है, एक्शन लिया गया है, यानी कि यहाँ पर कर्म के बारे में बात हो रही है, काम के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो कर्मवाच्य क्या होता है, जहाँ पर कर्म की प्रधानता होती है। और तीसरा भाव, भाववाच्य बेसिकली वो वाच्य होते हैं जहाँ पर भावनाओं की प्रधानता होती है। जैसे इन वाच्य में जनरली हम यूज़ करते हैं अपनी मजबूरी दिखाने के लिए। जैसे अगर मुझे बोलना है कि यार ये बंदा नाच नहीं पाता, तो मैं बोलूँगा इस बंदे से नाचा नहीं जाता, यानी मैं मजबूरी दिखा रहा हूँ। मुझसे खाया नहीं जाता, मुझसे रहा नहीं जाता, मुझसे पानी पिया नहीं जाता, ये सब क्या है, मैं अपनी मजबूरी दिखा रहा हूँ, अपनी भावनाएं दिखा रहा हूँ। तुमसे पढ़ा नहीं जाता, या तो मतलब पढ़ा तो तुमसे जाता है और मुझसे पढ़ाया नहीं जाता, और पढ़ाया भी मुझसे जाता है, लेकिन मैं जस्ट एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है। तो भाववाच्य बेसिकली क्या होते हैं, जहाँ पर हम मेन फोकस भावनाओं पर करते हैं कि उससे खाया नहीं जाता, राम से रहा नहीं जाता, ये सब क्या है, इन सब में हम भावनाओं पर फोकस कर रहे हैं कि यार वो मजबूर है, और इन पर मेनली भावनाओं पर फोकस है, मजबूरी पर फोकस है। तो भाववाच्य वो वाच्य होते हैं जहाँ पर भावनाओं पर मेन फोकस होता है। और इन वाच्य को जनरली हम यूज़ करते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस में। जैसे अभी हमने नेगेटिव यूज़ किया कि रहा नहीं जाता, कहा नहीं जाता, बोला नहीं जाता, यहाँ पर हर बार नहीं आ रहा है, यानी कि भाववाच्य का जनरली इस्तेमाल होता है निषेध वाक्यों में। अब हम देखते हैं कैसे हम कन्वर्ट करेंगे कर्तवाच्य से कर्म में, कर्म से कर्ता में, या फिर कर्ता से भाव में। सबसे पहले आते हैं, अगर हमारे पास सामने कोई कर्तवाच्य है, यानी जहाँ पर कर्ता के बारे में बात हो रही है, तो ऐसे सेंटेंस को हम कर्मवाच्य में कैसे कन्वर्ट करें, कैसे हम उसमें कर्म की बात करना स्टार्ट करें। वेरी सिंपल होता है, कोई भी कर्तवाच्य उठा लो, राधिका ने खाना बनाया, तो ये कर्ता के बारे में बात हो रही है, तो ये कर्तवाच्य है। तो यहाँ पर आपको ये जो ने दिख रहा है ना, राधिका ने, इस ने को आपको एक शब्द से बदल लेना है जो होता है के द्वारा, के द्वारा, यानी राधिका ने खाना बनाया, राधिका के द्वारा खाना बनाया गया। तुम्हारा बदल गया कर्मवाच्य में, क्यों? क्योंकि अब यहाँ हो गया मेन फोकस किस पे चला गया, खाना बनाने पे चला गया, कि राधिका के द्वारा खाना बनाया गया, मेन फोकस तुम्हारा खाने पे चला गया। मोहन ने कहानी पढ़ी, तो ने को बदल दो के द्वारा से, मोहन के द्वारा कहानी पढ़ी गई, ये तुम्हारा कर्मवाच्य हो गया। वाल्मीकि ने रामायण लिखी, यानी कि इसको कैसे बदलेंगे, वाल्मीकि ने, ने को बदल दो के द्वारा से, वाल्मीकि के द्वारा रामायण लिखी गई। तो जनरली हम क्या करते हैं, जब भी हमको कर्तवाच्य से कर्म में बदलना होता है तो हम ने को के द्वारा में बदल देते हैं। और इसका अपोजिट भी बिल्कुल ट्रू होता है कि जब भी हमको कर्म से कर्ता में बदलना होता है तो हम के द्वारा की जगह पर ने लिख देते हैं। जैसे इसका सिंपल एग्जाम्पल है, कर्म से कर्ता में बदलना है तो रोगी द्वारा सुई लगवाई गई, तो द्वारा की जगह पे हम क्या लिख देंगे, द्वारा की जगह पे ने लिख देंगे, रोगी ने सुई लगवाई, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा कर्तवाच्य हो गया। सेना के द्वारा दुश्मनों को रोका गया, तो के द्वारा की जगह ने लिख दो, सेना ने दुश्मनों को रोका। तो बेसिकली ये सिंपल सिंपल है कि अगर कर्ता से कर्म में करना है तो ने की जगह पे के द्वारा लिख दो, और अगर कर्म से कर्ता में करना है तो के द्वारा की जगह पर ने लिख दो। ये आपका सिंपल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब आते हैं, अगर आपको कर्ता, कर्ता से भाव में बदलना है, कर्तवाच्य से भाव में बदलना है, जैसे आपके पास है कोई सिंपल सा रोहन नहीं खेल रहा, तो इसको आपको भाव में बदलना है, तो कैसे बोलोगे? रोहन से खेला नहीं जाता यार, रोहन से खेला नहीं जाता। सिंपली आपको तो जितने मजबूर लाचार हो सकते हो वो दिखा दो उस सेंटेंस में कि रोहन से खेला नहीं जाता। मैं चल नहीं सकता, मुझसे चला नहीं जाता। सैनिक नहीं डरा, सैनिक से नहीं डरा गया। चिड़िया नहीं खाती, चिड़िया से खाया नहीं जाता। मैं पानी नहीं पीता, मुझसे पानी पिया नहीं जाता। तो ये सिंपल सिंपल है, ये वाला तो तुम्हारा बहुत सिंपल है। इसमें तुमको बस अपनी मजबूरी दिखा देनी है, लाचारी दिखा देनी है कि यार मुझसे अब हो ही नहीं रहा, तो वही तुम्हारा भाववाच्य में बदल जाएगा। तो ये तो सिंपल कन्वर्जन होता है, कर्ता से कर्म में, कर्म से कर्ता में, कर्ता से भाव में। I hope so ये वीडियो से आपको हेल्प मिल रही होगी। अभी मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर, दैट इज अलंकार। जिस तरीके से हम ह्यूमंस के लिए, हम इंसानों के लिए मेकअप बनाया गया है सुंदर दिखने के लिए, उसी तरीके से कविताओं को सुंदर दिखाने के लिए भी एक मेकअप बनाया गया है और उसी मेकअप को हम अलंकार बोलते हैं। तो अलंकार बेसिकली क्या है, ये कविताओं के या काव्य के वो तत्व होते हैं जो क्या करते हैं, कविताओं के या काव्य के सुंदरता को बढ़ाते हैं, शोभा को बढ़ाते हैं। जैसे मुझे अगर सपोज करो बोलना है कि महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक बहुत ही बहादुर था, तो अभी मेरी बात में उतना जोर नहीं आया, लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के एक नए तरीके से बोलूँ, सुंदर तरीके से, कि रणवीर चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था, जो तनिक हवा से बाग हिली लेकर सवार मुड़ जाता था, राणा की पुतली फिरी नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था। तो अभी क्या हो गया, अभी मेरी बात में आपको जोर लगने लगा। क्यों? क्योंकि अभी मैंने अपनी बात में काव्य में अलंकार का प्रयोग कर लिया। तो बेसिकली अलंकार क्या होते हैं, ये वो तत्व होते हैं जो काव्य की, कविता की सुंदरता को या शोभा को बढ़ाते हैं। अब आपकी बुक में चार अलंकार हैं, आपके सिलेबस में आपको चार अलंकार पढ़ने हैं। वैसे अगर ओवरऑल देखें तो अलंकार दो प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार। और शब्दालंकार में भी तीन टाइप होते हैं, अनुप्रास, यमक, श्लेष। और अर्थालंकार में भी होते हैं हमारे उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति और मानवीकरण। लेकिन आपको सिर्फ चार ही पढ़ने हैं, श्लेष अलंकार पढ़ना है, उत्प्रेक्षा पढ़ना है, अतिशयोक्ति पढ़ना है, मानवीकरण पढ़ना है। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि ये चारों अलंकार इतने अलग अलग हैं कि आप एक बार इनको पढ़ लोगे तो आपको पहचानने में बिल्कुल दिक्कत नहीं आने वाली। स्टार्ट करते हैं सबसे आसान के साथ, उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार में क्या करते हैं, हम चीज़ों को कंपेयर करते हैं। सपोज करो मैंने बोला राम श्याम से बड़ा है, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, राम को श्याम से कंपेयर किया, ठीक है। तो जिस भी चीज़ को हम कंपेयर करते हैं उसको हम उपमेय बोलते हैं, और जिसके साथ कंपेयर करते हैं उसको हम उपमान बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर एक शब्द आया है, इसीलिए मैंने आपको बता दिया उपमेय उपमान क्या होता है। जिस भी चीज़ को कंपेयर कर रहे हैं वो हमारा उपमेय होता है, और जिसके साथ कंपेयर कर रहे हैं वो हमारा उपमान होता है। तो उत्प्रेक्ष अलंकार में क्या होता है, उपमेय और उपमान की तुलना की जाती है और कल्पना की जाती है। सिंपल, जैसे मैंने बोला नेत्र मानो कमल है, तो मैंने यह क्या किया, नेत्र मानो कमल है, नेत्र यानी आंखों का कंपैरिजन कमल के साथ किया, तो जिसका मैंने कंपैरिजन किया यानी नेत्र का, वो हमारा उपमेय है, और जिसके साथ किया वो हमारा उपमान है यानी कि कमल, ठीक है। तो ऐसे ऐसे सिंपल सिंपल आ जाता है। जैसे ये है, ले चला साथ में तुझे कनक ज्यों भिक्षक लेकर स्वर्ण। अब भाई बच्चे बोलेंगे यार इसको तो नहीं समझ पाए, इसकी लैंग्वेज कठिन थी। तो इनके लिए एक सिंपल सी ट्रिक बना दी गई है उत्प्रेक्षा अलंकार के लिए कि उत्प्रेक्षा अलंकार को अगर पहचानना है कि कहीं पर उत्प्रेक्षा अलंकार है या नहीं है, सिंपल सा है कि अगर किसी काव्य में, किसी पंक्ति में ऐसे शब्द आ रहे हैं मनु, जनु, मानो, जानो, मनो, जनो, ज्यों त्यों, तो वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। और ये ट्रिक 100% वर्क करती है। कभी भी आपको किसी भी पंक्ति में ऐसे वाक्य, किसी भी पंक्ति में ऐसे शब्द मिल जाए, मानो, जानो, ज्यों त्यों, मनो, जनो, ये सभी शब्द क्या कहते हैं कि ये जो अलंकार है इसके अंदर वो कौन सा है, उत्प्रेक्षा अलंकार है। तो उत्प्रेक्षा अलंकार में सिंपली क्या होता है, कंपैरिजन होता है उपमेय और उपमान के बीच में। और आई थिंक सो आप समझ गए होंगे उपमेय क्या होता है, उपमान क्या होता है। उसके बाद आता है मानवीकरण अलंकार। वर्ड ही बता रहे हैं मानव। यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, जब भी तुमको कोई कविता दिखे, लाइन दिखे और वहाँ पर किसी प्राकृतिक चीज़ जैसे कि फूल, पेड़ पौधे के अंदर ये बताया जा रहा है कि उसके अंदर मानव जैसी भावनाएं हैं कि वो रोता है, हंसता है, तो वहाँ पर क्या होगा, तुम्हारा मानवीकरण अलंकार होगा। जैसे ये है हमारा फूल हंसे कलियां मुस्कुराई, फूल मुस्कुराते हैं क्या, फूल हंसते हैं क्या, नहीं हंसते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, एक प्राकृतिक चीज़ के अंदर मानव जैसी भावनाएं दिखाई गई हैं। तो ऐसे वाक्य, ऐसी कविताएं, ऐसी या फिर ऐसे काव्य की पंक्तियां जहाँ पर ये दिखाया जाए कि कोई प्राकृतिक चीज़ के अंदर मानव जैसी भावनाएं हैं, वहाँ पर मानवीकरण अलंकार होता है। जैसे कि फूल हंसे और कलियां मुस्कुराई, मेघ आए बंठन के सवर के। क्या मेघ यानी कि बादल कभी बंठन कर आते हैं? बंठन कर तो इंसान आते हैं तैयार होकर, बादल तो नहीं आते ना कभी तैयार होकर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मानव के इमोशन की बात हो रही है, मानव के बारे में बात हो रही है। यानी कि सिंपली कहूँ, जब भी किसी वाक्य में, किसी पंक्ति में प्रकृति की चीज़ों को मानव के साथ जोड़ा जाए, मानव के इमोशंस के साथ या मानव के साथ, इंसान के साथ, तो वहाँ मानवीकरण होगा। और ये चीज़ पहचानना सबसे आसान है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको क्लियरली किसी भी सेंटेंस में दिख जाएगा कि यार ये प्राकृतिक चीज़ है, फूल, पेड़ पौधे, पहाड़, ये प्राकृतिक चीज़ है और ये मानव का इमोशन है कि सोया, हंसा, रोया, डरा। तो सिंपल सिंपल ये आप सबसे ईजिली पहचान लोगे। जैसे नील गगन का शांत हृदय था सो रहा, यहाँ पर उसने बोला सो रहा। सो रहा क्या, जो प्राकृतिक चीज़ है वो कुछ ऐसा सोता वोता का कॉन्सेप्ट तो है नहीं उनका। सोता कौन है, मानव सोता है। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार है, मानवीकरण अलंकार है। तीसरा होता है अतिशयोक्ति अलंकार। अतिशयोक्ति अलंकार सबसे आसान है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिंपल सी बात है, जब भी तुम किसी भी बात को बड़ा चढ़ाकर कहते हो वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार बनता है। और ये चीज़ पहचानना बिल्कुल आसान है। क्यों? क्योंकि जैसे मैं बोल दूँ रणवीर चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया, निराला था राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। अब मैं सीधा सीधा भी तो बोल सकता हूँ कि राणा प्रताप का घोड़ा चेतक बहुत ही बहादुर था, लेकिन मैंने क्या किया, अपनी बात को बहुत ही बड़ा चढ़ाकर प्रयोग प्रस्तुत किया। तो ये चीज़ जैसी जब भी आपके सामने कोई अतिशयोक्ति अलंकार वाली चीज़ आएगी ना, कोई भी कविता आएगी, आपके अंदर अपने आप मोटिवेशन आ जाएगी। और जहाँ जिस भी कविता से आपको मोटिवेशन समझ में आए, इसका मतलब क्या हो रहा है, वहाँ पर वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार हो रहा है, वहाँ पर बात को बड़ा चढ़ाकर कहा गया है। इसको पहचानने की कोई ट्रिक नहीं है, बच्चा जब पढ़ता है तो अपने आप इसको पहचान जाता है। जैसे कि आगे नदियाँ बड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। तो क्या है यहाँ पे, हमने बात को बड़ा चढ़ाकर कहा। ओवरऑल इसका सार यही निकलता है कि राणा, ये राणा जी का जो घोड़ा था उसने क्या किया, उसने एक बहुत बड़ी नदी पार की, लेकिन मैंने इसको कितना फ्रेम अप किया, बड़ा चढ़ाकर बोला। तो ऐसी चीज़ें जहाँ पर क्या होता है, बड़ा चढ़ाकर बात कही जाए, वो हमारा अतिशयोक्ति अलंकार है। जैसे एक बाण के आगे झुक गया होता आसमान धरती पर, मैंने बोला कि एक बाण के आगे, एक धनुष के बाण के आगे मैं आसमान को धरती पर झुका सकता हूँ, यानी कि ये क्या कितनी बड़ी बड़ा चढ़ाकर बात की गई है, सिंपल है। और आखिरी होता है तुम्हारा श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार बिल्कुल आसान है।
इसलिए आसान है क्योंकि ये बिल्कुल अलग है, तो जैसे ही तुमको ये दिखे तो तुम एक बार में पहचान लोगे। ये वो अलंकार होते हैं जहाँ पर एक शब्द का प्रयोग या तो एक बार होता है या एक से अधिक बार भी होता है और उस एक शब्द का अर्थ अलग-अलग निकलता है। जैसे एक तुम्हारा सेंटेंस है, जहाँ गांठ तहाँ रस नहीं, यह जानत सब कोई। अब यहाँ पर जो तुम्हारा गांठ वर्ड है वो वर्ड यूज तो एक ही बार हुआ है, लेकिन उसके अर्थ दो निकल रहे हैं। पहला कि पहला अर्थ ये निकलता है कि जब गन्ने में गांठ आ जाती है तो वहाँ से तुम रस नहीं निकाल सकते। गन्ने के जूस का सीज़न आ गया है तो पता होगा जो गन्ना होता है उसमें जहाँ पर गांठ होती है वहाँ से जूस नहीं निकलता है। और दूसरा इसमें क्या मतलब निकलता है कि जब दोस्ती के अंदर गांठ आ जाती है, यानी कि दोस्ती के अंदर कलह आ जाती है थोड़ी सी, तो दोस्ती में प्रेम नहीं रह जाता। तो दो अर्थ निकल रहे हैं। अब आप बोलोगे यार भैया ऐसे हमको कैसे समझ में आएगा कि यहाँ दो अर्थ निकल रहे हैं, तीन अर्थ निकल रहे हैं। इसकी सिंपल सी ट्रिक है यार। ट्रिक इसकी ये है कि तुम्हारे सामने चार अलंकार तुमको पढ़ने हैं, तीन तुम पढ़ के आ गए हो। अगर तुमको तीन पहचानना आता है तो तुम्हारे सामने अगर ऑप्शन आया कि पहचानो ये श्लेष है या नहीं है, तो अगर वो जो तुम्हारे सामने जो भी दी गई है पंक्ति, अगर उसमें वो तीन अलंकार नहीं है तो ऑब्वियस है चौथा ही अलंकार होगा। तो जिसको भी श्लेष अलंकार में डिफिकल्टी आए वो क्या करे, मैंने जो पहले तीन अलंकार पढ़ाए हैं उनको अच्छे से पढ़ ले। इससे क्या हो जाएगा, उसे वो तीन पहचानने आ जाएंगे और जो भी कविता वो तीन वाले अलंकार में से नहीं होगी, यानी कि वो चौथा अलंकार होगी, श्लेष अलंकार होगी। सिंपल है। एक जो एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। जे रहीम गति दीप की कुल कपूत गति सोए, बारे उजियारे करे बड़े अंधे बड़े अंधेरों हुए। ये एग्जाम्पल आपका श्लेष अलंकार का निकलता है। यहाँ पर जे रहीम के दो अर्थ निकलते हैं, इसीलिए ये एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आई थिंक सो ये तो आपके अलंकार भी खत्म हो जाते हैं, चारों अलंकार। तो कैसे क्लासीफाई करते थे, जब भी उत्प्रेक्षा अलंकार होता है वहाँ पर हम क्या करते हैं, मनु मानो जानो ऐसे शब्दों को ढूंढते हैं। अगर ऐसा शब्द है तो उत्प्रेक्षा अलंकार है। अगर मानवीकरण अलंकार होता है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, देखते हैं कि कोई प्राकृतिक चीज़ का नाम आ जाए और ह्यूमन का कोई इमोशन आ जाए, जैसे डरा, खुश हुआ, मुस्कुराया, ऐसा कोई इमोशन आ जाए। अतिशयोक्ति अलंकार सीधा सीधा तुम पहचान लेते हो कैसे, जब भी अतिशयोक्ति अलंकार होगा तो बात को बड़ा चढ़ाकर कहा जाएगा। और श्लेष अलंकार बहुत सिंपल है, या तो एक ही शब्द के अलग अलग अर्थ निकलेंगे या फिर कभी कभी ऐसा हुआ कि वो एक शब्द भी एक से ज़्यादा बार प्रयोग हो जाएगा। ठीक है, इसका एक पानी वाला एग्जाम्पल है, वो आपके पेपर में खैर नहीं आएगा, वो हायर स्टडीज़ के पेपर में आता है, अभी नहीं आएगा। तो अब आप सब सोच रहे होंगे कि भैया ने इतना सब करा दिया लेकिन पद परिचय पे अभी तक नहीं आए, तो सॉरी फॉर दैट, बट पद परिचय को मैं एक अलग वीडियो में, एक छोटी सी वीडियो में कराऊंगा, क्योंकि पद परिचय एक सेपरेट टॉपिक बनना चाहिए उस पर, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट बनता है। लेकिन मैं उसको आसानी से आसान तरीके से समझाऊंगा। तब तक ये बारह नंबर अपने पक्के कर लो। मिलते हैं एक नई वीडियो में हमारे पद परिचय के साथ। ये जो PDF है इसको मैं शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करो। टेलीग्राम चैनल की आईडी है Utkarsh study series class ten, join करो टेलीग्राम चैनल को। मिलते हैं नई वीडियो के साथ कभी और, तब तक के लिए thank you and all the very best everyone.